अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। डियर स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में आपके साथ कंप्लीट इन्फॉर्मेशन शेयर करेंगे National University of Medical Sciences NUMS Islamabad की तरफ से स्टार्ट होने वाले अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम्स में एडमिशन्स के बारे में। NUMS की तरफ से पिछले साल Biological Sciences के कुछ प्रोग्राम्स में एडमिशन ऑफ़र किए गए थे। इसके अलावा Armed Forces Postgraduate Medical Institute Rawalpindi में हर साल Allied Health Sciences के प्रोग्राम्स में एडमिशन होते हैं। इस साल NUMS में इनके एडमिशन्स एक साथ शुरू किए गए हैं और इनका एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है, जिसमें एडमिशन से रिलेटेड कंप्लीट इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की गई है। ऑफर होने वाले Allied Health Sciences के प्रोग्राम्स में शामिल हैं BS Cardiac Perfusion, जिसकी टोटल 10 सीटें हैं। इसके बाद BS Medical Laboratory Technology, जिसकी टोटल 30 सीटें हैं, लेकिन एफएससी प्री मेडिकल के तलबा के लिए 20 और ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने एफएससी MLT किया है उनके लिए 10 सीटें मुख्तस हैं। इसके बाद BS Medical Imaging Technology की टोटल 15 सीटें हैं, एफएससी प्री मेडिकल के तलबा के लिए 10 और एफएससी MIT के लिए 5 सीटें हैं। ये तीनों programs Armed Forces Postgraduate Medical Institute Rawalpindi में ऑफ़र किए जा रहे हैं। ये इदारा पब्लिक सेक्टर का है और इसकी एफिलिएशन NUMS के साथ है। इन प्रोग्राम्स में पूरे पाकिस्तान से कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए कैंडिडेट के एफएससी में कम अज़ कम 50% मार्क्स होने चाहिए। एडमिशन के लिए Entry Test NUMS की तरफ से कंडक्ट किया जाएगा और फॉरेन qualification के हामिल अफराद को IBCC से इक्विवेलेंस सर्टिफिकेट बनवाना होगा। इसके बाद Biological Sciences के प्रोग्राम्स में BS Microbiology की 30 सीट्स हैं, BS Biotechnology की भी 30 और BS Genetics की 30 सीट्स हैं। ये प्रोग्राम्स NUMS की तरफ से ऑफ़र किए जा रहे हैं। पूरे पाकिस्तान से कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। एडमिशन के लिए स्टूडेंट्स के एफएससी प्री मेडिकल में कम अज़ कम 60% मार्क्स होने लाजमी हैं। इन प्रोग्राम्स के लिए भी NUMS का Entry Test कंडक्ट होगा। इसके बाद BS in Public Health की 30 सीट्स और BS Social Sciences of Health की भी 30 सीट्स हैं। इन प्रोग्राम्स में हर वो स्टूडेंट एडमिशन के लिए अप्लाई कर सकता है जिन्होंने FSc pre medical, pre engineering, FA, ICS या आईकॉम किया हो और इनके Intermediate में कम अज़ कम 50% मार्क्स हों। तमाम प्रोग्राम्स में एडमिशन के लिए Entry Test NUMS की तरफ से कंडक्ट किया जाएगा। लास्ट ईयर इन प्रोग्राम्स में एडमिशन्स ओपन होने पर NUMS की तरफ से ये अनाउंस किया गया था कि जिन स्टूडेंट्स ने NUMS Entry Test दिया है तो वो उस टेस्ट की बेसिस पे एडमिशन ले सकते हैं, लेकिन इस साल इस नोटिफिकेशन पे ऐसा कुछ भी मेंशन नहीं है। यानी इन प्रोग्राम्स में एडमिशन के लिए कैंडिडेट्स को NUMS का Entry Test लाजमी देना होगा। इससे पहले जिन स्टूडेंट्स ने NUMS की तरफ से कंडक्ट होने वाला MBBS BDS का Entry Test या National MDCAT दिया हो तो उन टेस्ट की बेसिस पे यहाँ एडमिशन नहीं हो सकता। Merit calculation फार्मूला में Matric की 10% weightage, Intermediate या equivalent qualification की 40% weightage और Entry Test की 50% weightage शामिल होगी।
Online application form fill करते हुए कैंडिडेट की तरफ से प्रोवाइड की गई एकेडमिक इन्फॉर्मेशन की बुनियाद पर Merit लिस्ट तरतीब दी जाएगी। यानी अप्लाई करते हुए कैंडिडेट्स को इस बात का ख्याल रखना होगा कि जो मार्क्स भी वो मेंशन करेंगे उन्हीं की बुनियाद पर उनका Merit कैलकुलेट कर दिया जाएगा। और यहाँ आपको इन प्रोग्राम्स के लास्ट ईयर के क्लोजिंग मेरिट्स की डिटेल भी बताते चलें। पिछले साल BS Cardiac Perfusion के प्रोग्राम का closing merit third merit list के मुताबिक 85.5% रहा। BS Medical Imaging Technology का थर्ड Merit लिस्ट में 84.3%, BS Medical Laboratory Technology का थर्ड Merit लिस्ट के मुताबिक 83.1% था। BS Biotechnology का Merit 79.63% था। ये क्लोजिंग Merit पहली Merit लिस्ट के मुताबिक है। BS Genetics का 75.45%, BS Microbiology का 71.87% और BS Social Sciences of Health का 62.17% Merit था। पहली Merit लिस्ट के बाद इन प्रोग्राम्स की सेकंड और थर्ड Merit लिस्ट भी डिस्प्ले हुई थी, लेकिन उनमें कैंडिडेट्स के क्लोजिंग मेरिट्स को परसेंटेज में शो नहीं किया गया था। लेकिन इससे ये जाहिर होता है कि इन प्रोग्राम्स का Merit सेकंड और थर्ड Merit लिस्ट में मज़ीद ड्रॉप कर गया था। इसके बाद अगर बात करें इन तमाम degree programs के फ़ीस स्ट्रक्चर की, तो BS Cardiac Perfusion के प्रोग्राम की पर ईयर फ़ी 55,000 रुपीज़ है। यही फ़ीस स्ट्रक्चर BS Medical Imaging Technology का भी है और BS Medical Lab Technology की फ़ी भी पचपन हज़ार रुपये एक साल की है। इसके बाद BS Biotechnology की फ़ी डेढ़ लाख रुपया पर सेमेस्टर, BS Genetics की डेढ़ लाख रुपये पर सेमेस्टर, माइक्रोबायोलॉजी और Public Health की फ़ी भी इतनी ही है और BS Social Sciences of Health की नब्बे हज़ार रुपये पर सेमेस्टर है। याद रहे कि पहले तीनों degree programs की फ़ी पर ईयर के हिसाब से है, यानी दो सेमेस्टर्स की फ़ी पचपन हज़ार रुपये बनती है, जबकि बाकी प्रोग्राम्स की फ़ी पर सेमेस्टर के हिसाब से है। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन 21 जनवरी से स्टार्ट होगी और अप्लाई करने की लास्ट डेट 3 फरवरी है। NUMS की तरफ से तमाम प्रोग्राम्स के लिए Entry Test 7 फरवरी को कंडक्ट किया जाएगा, जिसके बाद पहली Merit लिस्ट 12 फरवरी को डिस्प्ले होगी और क्लासेस मार्च के तीसरे हफ्ते से स्टार्ट हो जाएंगी। अप्लाई करने के लिए एप्लीकेशन फॉर्म ऑनलाइन फिल होगा। NUMS की वेबसाइट पे इसका लिंक एक्टिवेट कर दिया जाएगा। कैंडिडेट्स को अपने मुतालिका डॉक्यूमेंट स्कैन करके अपलोड करने होंगे, जिनमें शामिल है Matric certificate, Intermediate certificate, candidate का CNIC या बी फॉर्म और कैंडिडेट के फादर या गार्डियन का CNIC। तमाम स्कैन कॉपीज़ अपलोड करने के बाद सबमिट के बटन पर क्लिक करें। एप्लीकेशन सबमिशन के बाद कैंडिडेट्स अपने फ़ी चालान का प्रिंट आउट ले सकते हैं। इस फ़ी चालान के थ्रू कैंडिडेट्स को 3 फरवरी तक HBL की किसी भी ब्रांच में तीन हज़ार रुपये डिपॉजिट करने होंगे। फ़ी सबमिशन के बाद अपने पेड फ़ी चालान को स्कैन करें और इसे अपने एप्लीकेशन फॉर्म में अटैच कर दें, जिसके बाद फाइनल सबमिशन हो जाएगी। इसके अलावा कोई प्रिंटेड एप्लीकेशन फॉर्म भेजने की ज़रूरत नहीं है। NUMS की तरफ से Entry Test का सिलेबस जल्द ही NUMS की वेबसाइट पर जारी कर दिया जाएगा।
Entry test के पैटर्न की बात करें तो Allied Health Sciences और Biological Sciences के प्रोग्राम्स के Entry Test फॉर्मेट को डिफरेंट कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है। तमाम स्टूडेंट्स अपनी अपनी qualification के मुताबिक मतलूबा Entry Test में अपीयर होंगे। ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने एफएससी प्री मेडिकल किया है और वो Allied Health Sciences और BS Biological Sciences के प्रोग्राम्स में एडमिशन लेना चाहते हैं तो उनके Entry Test में बायोलॉजी के 20 एमसीक्यूज़ आएंगे, केमिस्ट्री के 15, फिजिक्स के 10 और इंग्लिश के 5 एमसीक्यूज़ होंगे। इस तरह ये टोटल 50 एमसीक्यूज़ का Entry Test होगा। इसके बाद एफएससी MLT के कैंडिडेट्स के लिए हेमाटोलॉजी एंड ब्लड बैंकिंग के 15 MCQs, chemical and clinical pathology के 15, माइक्रोबायोलॉजी एंड सीरोलॉजी के 10, elective anatomy and micro techniques के 10 एमसीक्यूज़ होंगे। एफएससी MIT के कैंडिडेट्स के Entry Test में एनाटॉमी के 10, फिजियोलॉजी के 10, रेडियोलॉजी टेक्निक्स के 20 और फिजिक्स के 10 एमसीक्यूज़ होंगे। इसके बाद ऐसे कैंडिडेट्स जो Social Sciences of Health और Public Health में एडमिशन लेना चाहते हैं उनके Entry Test में इंग्लिश के 10 MCQs, mathematics and basic statistics के 10, जनरल नॉलेज के 15 और जनरल हेल्थ एंड साइंस के 15 एमसीक्यूज़ होंगे। इस तरह ये टोटल 50 एमसीक्यूज़ बनते हैं जिन्हें सॉल्व करने के लिए कैंडिडेट्स के पास एक घंटे का टाइम अवेलेबल होगा और Entry Test में किसी किस्म की नेगेटिव मार्किंग नहीं की जाएगी। ऑनलाइन Entry Test में अपीयर होने के लिए कैंडिडेट्स को तमाम ज़रूरी हिदायत NUMS की वेबसाइट के थ्रू बता दी जाएंगी। मज़ीद किसी किस्म की इन्फॉर्मेशन के लिए आप दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर्स के थ्रू राब्ता कर सकते हैं।